सहारा प्रणाम हस्तक्षेप के इस स्पेशल एडिशन में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे एक ऐसे मंत्री के बारे में जिन्होंने अपने राजनीतिक कैरियर की शुरुआत छात्र नेता के रूप में की। वो जबलपुर साइंस कॉलेज के अध्यक्ष भी रहे और भारतीय जनता युवा मोर्चा में कई अहम जिम्मेदारियाँ संभालते रहे। यही वजह रही कि वाजपेयी सरकार में उन्हें सबसे बड़े देश के युवा संगठन यानी नेहरू युवा केंद्र का महानिदेशक भी नियुक्त किया गया और उसके कुछ ही साल बाद वाजपेयी सरकार में उन्हें राज्य मंत्री के रूप में कोयला मंत्रालय का प्रभार दिया गया। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं प्रहलाद पटेल जी की, जो मोदी सरकार में राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार के रूप में संस्कृति और पर्यटन मंत्रालय का जिम्मा संभाल रहे हैं। देश की संस्कृति और पर्यटन उद्योग से जुड़े तमाम विषयों के लिए मोदी सरकार में वो नीतियाँ बनाने का काम करते हैं। इंटरव्यू शुरू करने से पहले उनके सियासी सफ़र पर एक रिपोर्ट देख लेते हैं।
मैं
मैं प्रहलाद सिंह मुलायम सिंह पटेल ईश्वर की शपथ लेता हूँ। कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा।
मध्य प्रदेश के दमोह से सांसद और देश के संस्कृति और पर्यटन मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार में कोयला राज्य मंत्री रह चुके हैं। करीब डेढ़ दशक पहले नर्मदा यात्रा कर चुके पटेल की छवि जन सरोकारों के लिए संघर्ष करने वाले नेता की रही है। जुझारू और जुनूनी माने जाने वाले प्रहलाद पटेल ने बीजेपी के युवा संगठन भारतीय जनता युवा मोर्चा से सियासत की शुरुआत की। 1982 में वो बीजेपी युवा मोर्चा के जिला अध्यक्ष बनाए गए और 1986 से 1990 के बीच युवा मोर्चा में सचिव और प्रदेश बीजेपी में महामंत्री समेत कई अहम पदों पर रहे।
भारत माता की, भारत माता की।
उन्होंने उन्नीस सौ नवासी में पहली बार लोकसभा चुनाव जीतकर संसद में कदम रखा।
मालिक मजदूर भाई भाई।
इसके बाद उन्नीस सौ छियानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे, 2014 और 2019 में भी सांसद चुने गए।
मेरे पार्टी के अध्यक्ष आदरणीय अमित जी, जिनके कारण ये मुझे अवसर मिला है पार्टी के लिए, और मेरे दमोह क्षेत्र की जनता का मैं आभारी हूँ जिसके कारण ये अवसर मुझे मिला है।
उन्नीस सौ नवासी में वो मध्य प्रदेश की सिवनी बालाघाट सीट से लोकसभा पहुंचे, जबकि 2019 में दमोह सीट से मैदान में उतरे और तीन लाख तिरपन हजार से ज्यादा वोट से जीतकर मंत्री बने।
वो एग्रीकल्चर, साइंस और टेक्नोलॉजी समेत लोकसभा की विभिन्न समितियों के सदस्य भी रह चुके हैं। उनके राजनीतिक करियर में उस वक्त उछाल आया जब 2003 में वो अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार में मंत्री बनाए गए। प्रहलाद पटेल भारतीय जनता मजदूर महासंघ और मजदूर मोर्चा के नेता भी रहे हैं। किसान परिवार से आने वाले और पेशे से वकील रहे केंद्रीय मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल मूल रूप से नरसिंहपुर के गोटे गाँव के निवासी हैं। उनका जन्म 28 जून 1960 को हुआ था। उन्होंने जबलपुर के आदर्श विज्ञान कॉलेज से एमएससी और एलएलबी की डिग्री हासिल की। इसके अलावा उन्होंने यूटीडी रानी दुर्गावती यूनिवर्सिटी से दर्शन शास्त्र में एमए किया। 20 साल की उम्र में ही वो छात्र राजनीति में सक्रिय हो गए थे। 1985 में उन्होंने एक महीने तक पदयात्रा कर 261 गाँवों के लोगों से संपर्क किया। एक समय में उमा भारती के विश्वस्त और खास सिपहसालार माने जाने वाले प्रहलाद पटेल की पहचान एक लोकप्रिय और जनता के लिए समर्पित नेता की है। अपने लंबे सियासी और प्रशासनिक अनुभव के ज़रिए वो जनहित से जुड़ी योजनाओं के लिए लगातार सक्रिय रहते हैं। राजनीति के साथ सामाजिक कार्यों में भी उनकी गहरी रुचि है। उनके परिवार में उनकी पत्नी पुष्पलता सिंह, एक बेटा और दो बेटियाँ हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, सहारा समय।
प्रहलाद जी, हस्तक्षेप के इस कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है और बहुत ही महत्वपूर्ण मंत्रालय का जिम्मा आप संभाल रहे हैं, खास तौर पे संस्कृति और पर्यटन, देश के सांस्कृतिक धरोहरों को संभालने के लिए, स्मारकों को बचाने के लिए और उसको नए सिरे से रेखांकित करने के लिए संस्कृति मंत्रालय भी हमेशा बहुत प्रासंगिक रहता है और पर्यटन मंत्रालय इस समय सबसे ज़्यादा चर्चा में है।
बहुत धन्यवाद।
फिलहाल पर्यटन मंत्रालय के बारे में भी हम सवाल आपसे लेंगे, लेकिन जो देश की धरोहरें हैं, जो स्मारक हैं, जो पांडुलिपियां हैं, उनको संरक्षित करने के लिए, उनको नए सिरे से रेखांकित करने के लिए, उनको और ज़्यादा प्रासंगिक बनाने के लिए, विश्व पटल पर ले आने के लिए क्या कुछ योजनाएँ बनी हैं आपके कार्यकाल में, मोदी सरकार में, जिस पर आप काम कर रहे हैं?
मुझे लगता है कि जब भी कभी कोई हम पर्यटक की कल्पना करते हैं तो वो देश में यदि आता है तो भारतीय संस्कृति को देखने के लिए आता है, उनकी धरोहरों को देखने के लिए आता है।
बिल्कुल आता है,
दो प्रकार के मत रहे हैं देश की आज़ादी के पहले भी और देश की आज़ादी के बाद। हमारी जो धरोहरें हैं उन पर उनको कभी किसी ने नकारा नहीं, उनको चोरी कर कर वो दुनिया भर में गई, लेकिन उनको जो मान्यता मिलनी चाहिए थी, जो प्रतिष्ठा मिलनी चाहिए थी, इस पर सदैव विवाद रहा है।
बिल्कुल।
लेकिन देश की आज़ादी के पहले भी और बाद में आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने काम किया। और एक उदाहरण मैं देता हूँ कि जब पूरी दुनिया इस बात को कह रही थी कि स्ट्रक्चरल जो कंस्ट्रक्शन है वो पश्चिम की देन है, लेकिन धोलावीरा के एक्सीबिशन के बाद ये दुनिया को मानना पड़ा कि स्ट्रक्चरल जो कंस्ट्रक्शन है वो भारत में पहले हुआ है, बाकी जगह दुनिया में बाद में हुआ है।
जी। बाद में हुआ,
अब एक नई परिस्थिति बनी है, मैं बीच के कालखंड में नहीं जाना चाहता। तीन हज़ार छः सौ इकहत्तर ए एस I के हमारे मॉन्यूमेंट्स हैं। राज्य सरकारों के जो आर्कोलॉजी के जो डिपार्टमेंट्स हैं उनके पास अलग हैं, जो इस सूची से बाहर हैं, लेकिन वो कई जगह पर इससे भी ज़्यादा उम्र वाले हैं, इससे भी ज़्यादा सुंदर हैं, लेकिन वो राज्य की सूची में है, लेकिन ए एस I की सूची में नहीं है।
इस सूची में नहीं है, बिल्कुल।
एक उदाहरण मैं आपको देता हूँ, मेरे मंत्री बनने के बाद जब मैं लेह लद्दाख गया था तो कारगिल की पहाड़ियों में बामियान के नष्ट होने के बाद बुद्ध की सबसे बड़ी अगर कोई मूर्तियां हैं तो वो कारगिल में है, ना वो स्टेट आर्कोलॉजी के पास है और ना वो ए एस I के पास सूची में है।
एएसआई के पास। जी जी जी
एक उदाहरण मैंने आपको दिया, ऐसे राजस्थान के भी दे सकता हूँ और भी उदाहरण में दे सकता हूँ। इसका मतलब है कि कुछ चूकें हमसे हुई हैं। मैं ये बात इसलिए कह रहा हूँ कि जब कभी हम ए एस I को ये मान लेते हैं कि इसने सारा काम पूरा कर लिया होगा, भारत में इतनी विभिन्नताएं हैं भाषा की, भोजन की, हमारे पुरातात्विक धरोहरों की, कि वास्तव में उसकी कल्चरल स्कैनिंग कर नहीं पाए हैं। मोदी जी की सरकार के पहले पाँच वर्षों में कल्चरल मैपिंग को लेकर एक प्लान बना था, जिस पर अभी कोई बहुत गति नहीं आई है, लेकिन अब वो काम बहुत तेज़ी से होने की तैयारी है। क्या हम सौ वर्ष से पुरानी चीज़ों को सूचीबद्ध कर सकते हैं? जो लोक संगीत है, लोक नृत्य हैं, भले उनको कोई प्लेटफॉर्म नहीं मिला, पीढ़ियों से वो करते आ रहे हैं, क्या उनको हम सूचीबद्ध कर सकते हैं? वो तमाम स्मारक जो हमारी धरोहर हैं, लेकिन उनको कभी चर्चा में नहीं आया, रिकॉर्ड नहीं मिला, क्या उनको हम सूचीबद्ध कर सकते हैं? मुझे लगता है कि कल्चरल मैपिंग का काम बड़ा काम है। दूसरा, आपने पांडुलिपियों की बात की है। श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी जी के समय 2003 में पांडुलिपि मिशन बना था।
बना था, इसमें 500 पांडुलिपियों को सुरक्षित करने की बात भी हुई थी, 500 साल पुरानी।
दो हाँ हाँ 2005 में हाँ 2005 में ये काम शुरू हुआ और ये लगातार चलता रहा।
जी।
आज की तारीख में 2017 तक उसका पहला कार्यकाल था जो समाप्त हुआ, फिर उसके बाद में तीन साल का एक्सटेंशन हुआ और इसमें तीन लाख
पांडुलिपियों को।
हाँ तीन लाख से ज़्यादा, यानी तीन लाख पंद्रह हज़ार पांडुलिपियों को हमने डिजिटलाइज किया, लेकिन इसके जो पन्ने हैं वो तीन करोड़ इक्यावन लाख है और लगभग तैंतालीस लाख पैंतीस हज़ार के आसपास ऐसे पन्ने हैं, पांडुलिपियाँ जिनको हमने डॉक्यूमेंटेशन किया है, डिजिटलाइजेशन नहीं किया।
जी
और इसलिए 2017 से 2020 को उसका टाइम बढ़ाया गया। अब 2020 के बाद भी बढ़ाने का मन इसलिए है कि एक बार ये सारी की सारी पांडुलिपियाँ, जिसमें बहुत हैं जो 500 साल नहीं है, हज़ार साल और 2000 साल पुरानी भी पांडुलिपियाँ हैं, वो उनका डिजिटलाइजेशन हो सके और वो अनुसंधान करने वाले हों या जानकारी लेने वाले लोग हों, वो उसको देख भी सकें और उस पर आगे काम कर सकें।
जी। अगला सवाल आपसे ले रहा हूँ।
भारत सरकार का या मोदी सरकार का मुख्य लक्ष्य ये रहा है कि वे जगह भारत में जो अभी अनएक्सप्लोर्ड हैं, जिनके बारे में बहुत ज़्यादा उन्हें पर्यटन मैप पे लाया नहीं जा सका है, उनको डेवलप करने की दिशा में काम करना था। प्रधानमंत्री ने इसके लिए स्वयं उत्तर पूर्वी राज्यों की बहुत यात्राएं की और उसको बहुत रेखांकित किया और अभी तक उत्तर पूर्वी राज्यों की खूबसूरती के बारे में दुनिया उतना नहीं जान पाई है, यहाँ तक कि देश के लोग ही नहीं जान पाए हैं। तो उस दिशा में क्या प्रयास किया जा रहा है?
देखिए, मुझे लगता है कि मोदी सरकार के आने के बाद पिछले पाँच वर्षों में उत्तर पूर्व को बाकायदा फोकस किया गया और ये भी कहा गया कि लुक ईस्ट नहीं, एक्ट ईस्ट। और उसके कारण से एक चीज़ तो साफ हुई कि नॉर्थ ईस्ट में इंसर्जेंसी नहीं है, क्योंकि पर्यटक के लिए सबसे ज़रूरी होती है भरोसा।
भरोसा और सेफ्टी, बिल्कुल भरोसा है, बिल्कुल जाहिर सी बात।
वो भरोसा, सेफ्टी है तो भरोसा होगा। ये चीज़ देने में मोदी जी की सरकार सफल हुई है। अब बात आती है कि जानकारियाँ लोगों तक पहुँचे। जैसे इसी कोरोना के समय में मैंने अंग वस्त्र को लेकर एक प्रयोग शुरू किया तो वो पूरे देश में चल गया। हमें इन चीज़ों को शेयर करना होगा और लक्ष्य बड़ा साफ है कि जो लगभग ढाई करोड़ से ज़्यादा लोग बाहर जाते हैं, देश के बाहर जाते हैं, two point six million sorry, तो मुझे लगता है कि वो विदेश नहीं जाएंगे तो ऐसे लोग अगर देश के भीतर भ्रमण करें, जैसे प्रधानमंत्री ने एक स्लोगन दिया था, देखो अपना देश, इस आधार पर अगर नॉर्थ ईस्ट और जो भी आज की तारीख में सेफ जोन बनकर उभरा है, जहाँ पर जलवायु यहाँ गर्मी है लेकिन वहाँ हल्की बरसात भी शुरू हो गई है, जहाँ पर हमारे चार धाम की यात्राएं हैं वहाँ पर भी मौसम ठंडा है और धार्मिक दृष्टि से भी वो अवसर हैं।
देश, जी बिल्कुल।
तो ऐसे हिमालयन राष्ट्र और नॉर्थ ईस्ट, इन दोनों को फोकस करके ही हम डोमेस्टिक टूरिज़्म की शुरुआत कर सकते हैं और यही अवसर है पर्यटन को प्रारंभ करने का।
टूरिज्म के समग्र विकास के लिए भी नीतियां बनी थी और उसके पीछे मेन प्रधानमंत्री का मकसद ये था कि ज़्यादा से ज़्यादा रोजगार मुहैया कराना। और जाहिर सी बात है कि एक आंकड़े के मुताबिक जो यूनाइटेड नेशंस की बॉडी है वर्ल्ड ट्रैवल ऑर्गेनाइजेशन, करीब पूरी दुनिया में 33 करोड़ लोग रोजगार प्राप्त हैं। ऐसे में टूरिज्म के क्षेत्र में रोजगार को बढ़ाने के लिए आपका मंत्रालय क्या कुछ सोच रहा है, कैसी नीतियां बना रहा है कि इसको और ज़्यादा इवॉल्व किया जाए और रोजगार के ज़्यादा अवसर तैयार किए जाएं?
मुझे लगता है कि टूरिज्म मिनिस्ट्री के बारे में एक बार कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए कि सीधे हम कोई काम नहीं करते हैं।
जी। जाहिर सी बात है।
मैं खुद भी एक पर्यटन मंत्रालय खुद एक स्टेक होल्डर है, स्टेट उस, उसके दूसरे स्टेक होल्डर है, होटल तीसरे हैं, टूर एंड ट्रेवल्स चौथे हैं, गाइड पांचवें हैं, फिर लोकल का जो भाषा है, वेशभूषा है, ये सब हमारे स्टेक होल्डर्स ही हैं।
दूसरे, बिल्कुल।
और इसलिए ये दुनिया का आंकड़ा ज़रूर साफ है कि प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष दोनों प्रकार के जो रोज़गार देने वाला सेक्टर है वो ये है। भले हम सीधे ना करें लेकिन नैतिक जिम्मेदारी हमारी होती है।
बिल्कुल, नीति बनाने का काम आपका है, उनको मोटिवेट करने का काम है।
हाँ, तो इसलिए जो प्रधानमंत्री ने किया था प्रसाद और स्वदेश दर्शन योजना से, उसके पीछे लक्ष्य यही था कि हमें नहीं पता कि राज्य में दो डेस्टिनेशन है एएसआई के या राष्ट्रीय स्तर के या अंतर्राष्ट्रीय स्तर के मॉन्यूमेंट्स हैं, लेकिन बीच में उस सड़क से अगर थोड़ा कर्व दे दिया जाए तो हो सकता है कि स्टेट का कोई बहुत सुंदर मॉन्यूमेंट हो, तो जो आदमी जाएगा तो थोड़ा अगर वहाँ सड़क की वो है तो कहेगा कि चलो इसको भी देखते हुए चलते हैं, और हो सकता है कि वो उनको उससे ज़्यादा पसंद आए।
जी जी।
इस कनेक्टिविटी को लेकर स्वदेश दर्शन योजना शुरू हुई थी। जो हमारे प्राचीन स्थल हैं, उनके साथ मंदिर हैं या जो जहाँ पर फुटफॉल ज़्यादा है, लेकिन वहाँ जन सुविधाएँ नहीं है, ये हमने अतीत में देखा है।
बिल्कुल।
और कुंभ उसका दूसरा उदाहरण है जिसके बाद कुंभ का परसेप्शन बदल गया और दुनिया ने मान लिया।
बिल्कुल मान लिया, बिल्कुल।
और प्रसाद योजना के तहत ऐसे स्थानों के भी डेवलपमेंट की बात हुई थी, चाहे चर्च हो, चाहे गुरुद्वारा हो, चाहे कोई मस्जिद हो या मंदिर हो, तो इस धारणा को भी तोड़ा गया और प्रसाद योजना में उनको लेकर उनको भी विश्व स्तरीय सुविधाएँ वहाँ पर हों, या भीड़ जितनी है उसके अनुपात में वहाँ जन सुविधाएँ हों, बेहतर सुविधाएँ हों, इस योजना के प्रसाद योजना में इसका प्रयोग किया गया जो सफल है।
भारत का एक ऐसा हिस्सा जो लोगों के लिए एक पहेली जैसा था और दुनिया तो वहाँ पे आना जाना ही बंद कर चुकी थी, मोदी सरकार ने इच्छा शक्ति दिखाते हुए धारा 370 को जम्मू कश्मीर से समाप्त किया। ऐसे में जम्मू कश्मीर में बहुत सारे मंदिर भी हैं, बहुत सारी ऐतिहासिक धरोहरें भी हैं और खूबसूरती में कहा जाता है कि भाई दुनिया का स्वर्ग है तो कश्मीर में है और यहीं है। ऐसे में अब चूँकि जम्मू कश्मीर में इंसर्जेंसी, टेररिस्ट एक्टिविटी को काफ़ी कंट्रोल किया गया है पहले की तुलना में, उसको लेकर के कोई अलग से नीति या प्लान बनाने की कोशिश, कोई प्रयास?
धारा 370 के बाद में मेरा पहला कार्यक्रम भद्रवाह था।
जी।
तीन दिन का जो कल्चर कार्यक्रम था, वहीं के लोगों ने ऑर्गेनाइज किया और वहीं के उस पर किया, पहला कार्यक्रम था वो।
जी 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 जी।
प्रधानमंत्री जी ने जो कदम उठाए हैं वो भरोसा बढ़ाने वाले हैं, क्योंकि जब तक सुरक्षा की गारंटी नहीं होगी आपको उल्टा कोई पैसा दे तो भी आप नहीं जाएँगे।
जाहिर सी बात है।
तो इसलिए केंद्र के तमाम मंत्रियों को प्रधानमंत्री ने कहा जाना जाइए, वहाँ रात रुकिए और बाकी घूम कर वापस। मैं रामनगर गया था, रामनगर में मैं रात्रि विश्राम मेरा हुआ था।
जी।
जब रामनगर में पहुँचा तो पता चला कि गुलमर्ग उसके आगे कहीं नहीं लगता, लेकिन वो इग्नोर इसलिए हुआ कि घाटी और उसका जो विवाद था, तो गुलमर्ग से सुंदर जगह है, सर्किट है, रामनगर का किला है, ऐतिहासिक, पुरातात्विक, भूगर्भीय और सुंदरता की दृष्टि से, एडवेंचर स्पोर्ट्स की दृष्टि से उससे बेहतर जगह नहीं हो सकती, लेकिन डेवलप नहीं हुआ। और वहाँ पर वो जो स्तंभ है, जैसे एक स्तंभ यहाँ कुतुब मीनार के पास में लोह स्तंभ लगा है, वैसा एक लोह स्तंभ वहाँ पर भी लगा हुआ है पहाड़ पर।
बिल्कुल।
तो मुझे लगता है कि चीज़ें हैं लेकिन किन्हीं कारणों से वहाँ पर नहीं रोकी गई। दूसरी जो उपेक्षा कैसे होती है, फर्स्ट फेज का जो प्रधानमंत्री सड़क है वो उसी जगह पर स्वीकृत हुआ था, लेकिन आज मतलब जब मैं गया था तब तक वो कंप्लीट नहीं हुआ था।
तो मुझे लगता है कि केंद्रीय योजनाओं के फोकस होने के बाद भी उनको पूरा नहीं होने दिया कि सड़क होता तो लोग वहाँ पहुँच ही जाते। तो मुझे लगता है इन रिक्तताओं को भरने का भी मौका मिला है, ये मोदी सरकार की बड़ी सफलता है।
बहुत बेहतर। दूसरी बात यह है कि पर्यटन उद्योग इकलौता ऐसा उद्योग है जो पूरी दुनिया की जीडीपी में दस दशमलव पाँच फीसदी का योगदान करता है। ये आंकड़ा इतना बड़ा है जिससे किसी और उद्योग के कंट्रीब्यूशन को तुलना नहीं किया जा सकता। जैसा मैंने आपसे पहले कहा कि 33 करोड़ लोगों को रोजगार प्राप्त है सिर्फ पर्यटन के क्षेत्र में, जिसमें टूर, ट्रेवल्स, होटल और भी जो एक्टिविटीज़ हैं। भारत सरकार ने एक लक्ष्य बनाया था कि 2028 तक एडिशनल एक करोड़ लोगों को पर्यटन के क्षेत्र में रोजगार दिया जाएगा लोगों को। अब ऐसी स्थिति में चूँकि कोरोना काल आ गया, ये तमाम संकट आ गए, लेकिन जाहिर सी बात है कि ये वक्त छटेगा, ये चीज़ें हटेंगी। ऐसे में देश भर के जो टूर, ट्रेवल्स, होटल इंडस्ट्री, इन तमाम लोगों से आपकी बातचीत, मुलाकात हुई। आप तमाम चूँकि पर्यटन और संस्कृति मंत्री हैं तो दौरा भी आपने किया होगा। आपने क्या महसूस किया कि क्या इस लक्ष्य को हम 2028 से पहले प्राप्त कर सकते हैं, एक करोड़ लोगों को रोजगार देने का जो भारत सरकार की योजना थी?
मुझे किसी एजेंसी के लक्ष्य पर अभी फोकस नहीं करना है, मुझे प्रधानमंत्री के घोषणा घोषणा पर, उनके विजन पर फोकस करना है।
विजन पे। जी।
उन्होंने कहा है 2024 तक हम अपने लक्षित पर्यटकों की संख्या दुगना कर सकते हैं क्या, विदेशी पर्यटकों का।
जी। बिल्कुल।
यही रोज़गार का अवसर देगी, यही हमको वित्तीय जो हमको लाभ मिल रहा है विदेशी मुद्रा का वो देगा। और मैं आपके भरोसे के साथ कह सकता हूँ कि कोरोना के इस काल में एक बात मैं बड़ा जिम्मेदारी से कहता हूँ, ये ऐसी इंडस्ट्री है जो सबसे पहले बंद हुई और सबसे बाद में शुरू होगी, मुझे कोई शंका नहीं है। लेकिन मैं दूसरी बात भी आपसे कह रहा हूँ, हम धीमी शुरुआत करेंगे, लेकिन जो हमारी गति होगी वो दुनिया में सबसे तेज गति होगी।
हम्म,
और चौथी बात मुझे लगती है, इसके पीछे जो आधार मेरे दिमाग में काम करता है कि इस कोरोना के संकट के बीच में हमने चार बड़ी पहचानें वो की है। मैंने कहा था कि पर्यटन के लिए पैसे से ज़्यादा ज़रूरी है परसेप्शन का बदलना। हम हज़ारों करोड़ खर्च करके भी जो परसेप्शन नहीं बदल सकते थे, वो कोरोना के बीच में भारत की जनता ने और भारत के प्रधानमंत्री ने जो किया उससे बदल गया।
बिल्कुल।
प्रधानमंत्री के प्रति देश के लोगों का भरोसा और देश के बाहर उनके प्रति जो सम्मान है, ये हमारी बड़ी पूंजी है। भारतीय जीवन शैली की जो मान प्रतिष्ठा बढ़ी है इस बीच में, कि कोई भी विदेशी पर्यटक देश छोड़कर जाने तैयार नहीं था, वो भारत में सुरक्षित मान रहा था, ये हमारी दूसरी सफलता है। तीसरा है जो हमारी परंपरागत चिकित्सा पद्धति है कि हम रोग के इलाज के बारे में नहीं सोचते हैं, रोग ही ना हो उसके बारे में सोचते हैं, इसके प्रति प्रतिष्ठा जो कल्पना है उसने बहुत ऊंचाइयां दी हैं।
निरोगी शरीर की जो हमारी, जो हमारा दर्शन है, बिल्कुल।
इसलिए वेलनेस टूरिज्म के लिए हमारे पास अवसर थे ही, ये कितने आगे तक बढ़ेंगे, हम संभाल पाएंगे कि नहीं संभाल पाएंगे, इसकी चिंता करनी है। चौथी जो सबसे बड़ी बात है, हम ज़रूरतमंद हैं, डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन के बावजूद भी हमारी स्वास्थ्य सुविधाएं न्यूनतम है, लेकिन उसके बाद भी हमने ज़रूरतमंद, चाहे वो ताकतवर अमेरिका हो या ज़रूरतमंद ब्राज़ील हो, हम ज़रूरतमंद रहने के बावजूद भी हमने वहाँ दवाएं भेजी।
हमने दवाएं भेजी, मेडिकल टूरिज्म हमारा
इसने दुनिया में जो हमारी साख दी है, इस भारतीय संस्कृति के इस मूल तत्व के प्रति लोग वापस आएँगे। देखने संस्कृति ही आते थे, लेकिन मैं कहूँगा कि परसेप्शन या तो हमारी गलतियों से बिगड़े तो हम उसको अपराध के रूप में स्वीकार करने तैयार हैं, लेकिन योजना के साथ बिगाड़ा जाए ऐसे लोगों को ज़रूर जवाब मिला है और ये हमको बहुत लाभ देगा।
पिछली सरकारों ने भी इनक्रेडिबल इंडिया करके एक कैंपेन चलाया था, उनका भी विश्वास बहाली, भरोसा बहाली का एक मिशन था। इनक्रेडिबल इंडिया आपकी समझ से जब से आपने कार्यभार संभाला है या मोदी पार्ट वन से पार्ट टू में एक साल अब पूरा होने जा रहा है, हो ही गया है जी, तो क्या समझते हैं कि इनक्रेडिबल इंडिया को प्रधानमंत्री ने और कितना आगे बढ़ाया है?
हो गया। नहीं, मुझे लगता है कि मैं तो अगर कोई ब्रांड कहा जाए या कोई एडवर्ट इसको हमारा कोई अगर ब्रांड है तो वो प्रधानमंत्री ही है, देश के भीतर भी और देश के बाहर भी।
बाहर भी, बिल्कुल।
और उसके मैं दो उदाहरण देता हूँ। मैं कहता हूँ वो केदारनाथ की गुफा में बैठे तो आने वाले एक साल के लिए वो बुक है। वो महाबलीपुरम गए तो उसकी जो ग्रोथ है वो 43 परसेंट एक्स्ट्रा हुई और हम टिकट नहीं बेच पाए।
हम्म, हम्म, बिल्कुल।
हमारे 10 काउंटर बढ़ाने के बाद भी एएसआई टिकट नहीं बेच पाई और कानून व्यवस्था की स्थिति बनी और हमको वो काउंटर बंद करने पड़े। तो सवाल सिर्फ पैसा नहीं है, सवाल है कि जब ग्रोथ 43 परसेंट एक बार में बढ़ेगी तो आप उसको नहीं संभाल पाएँगे। तो मुझे लगता है जैसे मैंने बेस्ट वेलनेस टूरिज्म की आपसे बात की, देखिए ब्रांड तो प्रधानमंत्री ही है और इसलिए मुझे लगता है कि विज्ञापन के तरीके ठीक है, लेकिन हमको चीज़ें अब परोसनी पड़ेंगी साइंटिफिक तरीके से। कोरोना का काल है, चार धाम की यात्रा में ये रूट ग्रीन रूट है, इसमें सरकारी इसमें गैर सरकारी ये स्थान है, उनके नंबर हैं, नीचे ब्लिंक करते हुए नंबर रेड में होनी चाहिए कि कंप्लेंट हो तो इस नंबर पे करिए। लेकिन हमको एक पारदर्शी तरीके से, एक प्रोफेशनल तरीके से टूरिज्म मिनिस्ट्री को काम करना होगा।
जिस तरीके से आपने एएसआई की, धरोहरों की, तमाम चीज़ों की बात की, आए दिनों अपने देश में ये खबरें छपती हैं, चूँकि हम लोग अखबार नवीस हैं, कि हमारे देश की धरोहरों की चोरी बहुत होती है, मूर्तियों की चोरी बहुत होती है, मॉन्यूमेंट्स की चोरी बहुत होती है, और इसको लेकर के भाई जाहिर सी बात है लॉ एंड आर्डर मेंटेन करना है तो पुलिस कार्रवाइयाँ भी करती है, लेकिन आपने कोई ऐसी नीति बनाई कि जो इस तरह की कीमती चीज़ें हमारे पास रखी गई हैं वो किसी भी हाल में लोगों के अप्रोच से देखने के लिए उपलब्ध रहें, लेकिन हाथ से छूने के लिए दूर रहें, क्योंकि जब हाथ के अप्रोच में आती हैं तो फिर वो चोरी भी होती हैं। और मंदिरों की तमाम प्राचीन मूर्तियाँ इस तरह की रोज़ अखबारों में हर दूसरे तीसरे महीने में दो चार खबरें दिख जाती हैं। तो इस पर लगाम लगाने के लिए, इसकी रोकथाम के लिए कोई ऐसी ठोस नीति जिससे कि इस सब चीज़ों को रोका जा सके, क्योंकि हमारे देश की हज़ारों साल की कीमती चीज़ें हैं जो बाज़ार में, अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में कुछ चंद सिक्कों के लिए बेच दी जाती हैं।
नहीं, मुझे लगता है कि ये थोड़ा स्पष्ट होना होगा कि हम कल्चरल मैपिंग ही एकमात्र रास्ता है कि हम उनको वेबसाइट्स पर दिखाएं, किसी को देखना तो वहाँ पर जाएं।
जी।
अब राज्य के सूची में भी नहीं है तो वो पड़ी हुई हैं। बेशकीमती मूर्ति का पता ही नहीं है कि ये 2000 साल पुरानी है, तो कोई भी जाता है तो उसको कर देता है। लेकिन हमें इन पिछले पाँच वर्षों में आंकड़े देखने पड़ेंगे, चोरी कितनी गई और वापस कितनी आई।
कम हुई है, वापस भी आई है, बिल्कुल दोनों चीज़ें हुई हैं।
जो पिछले कार्यकाल में 45-50 साल में जो चीज़ वापस नहीं आई वो पिछले पाँच वर्षों में उससे ज़्यादा वापस आई है। तो ये चीज़ें समझनी पड़ेंगी, जाने का तो सवाल नहीं पैदा होता। लेकिन अभी भी दुनिया में बहुत जगह पर है जो जब हमारे यहाँ एक्ट नहीं था एएसआई का, उसके पहले यहाँ से बाकायदा गई है। मैं ब्राज़ील की यात्रा पे गया था, वहाँ पर एक इंडियन गैलरी है, मैं तो मूर्ति देखकर दंग था।
हम्म,
लेकिन अच्छी बात है कि कोई राजदूत थे वो ले गए थे, लेकिन उन्होंने वहाँ पर सरकार को दे दी और इंडियन गैलरी बना दी।
बना दी,
अब उनका रुचि थी, लेकिन वो दो दो हज़ार साल पुरानी पूर्ण सुरक्षित मूर्तियाँ थीं। अब मैं नहीं कह सकता कि वो चोरी करके ले गए होंगे, उस समय तक एक्ट था नहीं, वो सत्तर के दशक के पहले यहाँ थे और यहाँ से वो लेकर चले गए, तब एक्ट नहीं था।
हाँ बिल्कुल। नहीं था।
तो मुझे लगता है कि सारी मूर्तियाँ चोरी गई हैं या ले जाई गई या किसी ने भेंट दी हैं, ये विवाद का कारण हो सकता है।
एक, एक, एक भगवान महावीर की मूर्ति बिहार से चोरी हो गई थी और आप वो रिकवर हुई जी, और वो करीब तीन हजार साल पुरानी मूर्ति थी,
लेकिन रिकवर हुई और और वो हज़ारों करोड़ में बिकी और सात आठ बार बिकने के बाद वो वापस आई।
बिकी, बिल्कुल। वापस आई, बिल्कुल।
तो मुझे लगता है कि ये अच्छा प्रयास है कि अब हमारी चीज़ें हम चाहेंगे तो वो वापस आएंगी। तो उसमें गिलगित के पांडुलिपियाँ भी हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको वापस लाने की बात है। अभी मैंने जब जानकारी दी तो नर्मदा मानव जो सबसे पुराना है, कहा जाता है आठ हज़ार साल पुराना वो फॉसिल है, वो जांच के लिए गया था और वापस नहीं आया। तब जो तथ्य समेटे जा रहे हैं। होता क्या है कि जीएसआई अलग काम करती है, एएसआई अलग काम करती है, बाकी डिपार्टमेंट्स अलग काम करते हैं, लेकिन धरोहर तो धरोहर ही है।
बिल्कुल।
लेकिन मानव, नर्मदा मानव की खोपड़ी को हिंदुस्तान में होना चाहिए और वो इस बात का प्रमाण है कि हम सबसे पुराने सिविलाइजेशन है।
पुरानी सभ्यता।
तो मुझे लगता है ये चीज़ें हैं जो हमारे पास हैं।
बातचीत का सिलसिला जारी रहेगा, हम लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, तुरंत वापस लौटेंगे। ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है। हम अपनी चर्चा को फिर आगे बढ़ा रहे हैं। प्रहलाद जी, ब्रेक के बाद आपका बहुत बहुत स्वागत है। अब लॉकडाउन, संपूर्ण लॉकडाउन के कारण आपने जैसा खुद ही कहा कि सबसे ज़्यादा प्रभावित पर्यटन उद्योग हुआ है और सबसे पहले बंद हुआ है और ये तय है कि सबसे बाद में खुलेगा। अब जाहिर सी बात है कि कई जो है टूर ट्रेवल एसोसिएशन और होटल इंडस्ट्री के तमाम लोगों ने जो नीति आयोग के सीईओ हैं, अधिकार प्राप्त समूह के अध्यक्ष भी हैं, उनसे करीब एक पचास हज़ार करोड़ के बूस्टर पैकेज की मांग की है कि भाई इस इंडस्ट्री को बचाना बड़ा ज़रूरी है, इससे करोड़ों लोगों के रोज़गार जुड़े हुए हैं। तो ऐसे में संपूर्ण लॉकडाउन के बाद जब ये इंडस्ट्री खुलेगी तो जाहिर सी बात है बहुत बुरे हालात होंगे। तो इस इंडस्ट्री को बूस्ट देने के लिए कोई पैकेज की बात चर्चा में है या कोई और तरीका जिससे कि भाई इसको थोड़ा सा लोगों को संबल मिले, बल मिले, भरोसा मिले कि सरकार नामक संस्था हमारे पीछे खड़ी है?
मुझे लगता है कि पैकेज आधार नहीं है। मैं फिर अपनी बात को रिपीट करूंगा कि पर्यटन के लिए धन से ज़्यादा ज़रूरी है धारणा का बदलना, परसेप्शन।
जी जी। जी।
हमारे मन में है, सरकार को एड्रेस कर रही है, हर दिन अपने नियमों में जो ज़रूरत उसको लगती है वो सुधार करती है।
जी।
हाँ, मुझे लगता है कि सेपरेट पैकेज, होटल एक इंडस्ट्री है, वो सब कुछ पर्यटन के हिस्से में आता है ऐसा ज़रूरी नहीं है।
जी।
लेकिन इसलिए मुझे लगता है चाहे टूर एंड ट्रेवल्स हो, हाँ पर्यटक को वो लेकर जाता है तो स्वाभाविक है कि वो हमारे स्टेक होल्डर्स हैं। लेकिन सरकार हर बिंदु पर बात करती है। जब जीएसटी का मामला आया था सरकार ने विचार किया, और इसलिए मुझे लगता है कि आज भी मुझे होटल इंडस्ट्री के लोग आज सुबह मिले थे, और इसलिए मुझे लगता है कि उनने अपना पक्ष रखा है, पक्ष को सरकार सकारात्मक रूप से देखती है। और मुझे जो भी होगा राज्यों से मेरा सतत संपर्क भी है। होटल खोलने के पहले अभी गाइडलाइन बनाना ज़रूरी है, पैकेज की बात तो तब आएगी।
बिल्कुल।
हाँ, ये डिमांड्स, ऐसी डिमांड्स है कि हमको होटल बनाने के लिए तो कर्ज मिलता है, बैंक देता है, लेकिन सैलरी के लिए बैंक नहीं देता।
नहीं देता, बिल्कुल।
क्या ऐसे नियमों में संशोधन है तो स्वाभाविक है नीति आयोग ही उसका, नीति आयोग ही मंच है, उसमें पर्यटन मंत्रालय का रोल एडवाइजरी रोल है।
हाँ, कुछ बिल्कुल बिल्कुल, जाहिर सी बात है।
इसलिए मुझे लगता है कि वो ठीक फोरम पर गए हैं और नीति आयोग उसका फैसला करेगा।
आपने आपने बहुत रेलेवेंट सवाल कहा कि गाइडलाइन, जैसे एयरपोर्ट के ऑपरेशन के लिए बहुत ही अच्छी एसओपी बनी है, स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर बना है। जाहिर सी बात है कि बीमारी फैलने और संक्रमण फैलने के कारण ही कि होटलों में सबसे तेज़ी से फैल सकता है, इस कारण एकदम शट डाउन कर दिया गया। अब होटलों का इस्तेमाल केवल क्वारंटाइन पर्पज़ के लिए इस समय फ़िलहाल किया जा रहा है। जब ये चीज़ें धीरे धीरे ओपन हो रही हैं तो उसकी गाइडलाइन बनाने की दिशा में जाहिर सी बात है कि मंत्रालय ही काम करेगा ये, और जाहिर सी बात है कि मिनिमम गवर्नमेंट मैक्सिमम गवर्नेंस का नारा प्रधानमंत्री जी ने अपने पहले कार्यकाल में ही दिया था। तो इसके लिए गवर्नेंस के लिए, गाइडलाइन के लिए काम आपने शुरू कर दिया है या अभी उस पर विचार हो रहा है?
नहीं नहीं, हमारा काम शुरू हो गया है। राज्यों को मेरा पत्र कम से कम 22-23 दिन पहले चला गया था।
पहले जा चुका है।
हमारी इस बीच में तीन रिव्यू बैठक हो गई हैं। वो गाइडलाइन को हम, वो आपको भी मिलेगी, हम ऑनलाइन ऑनलाइन आपको भी ड्राफ्ट भेजने वाले हैं।
बिल्कुल, जाहिर सी बात है,
हमारे पर ये मूल बात है कि आईसीएमआर की गाइडलाइन है, स्वास्थ्य मंत्रालय का क्लियरेंस जिस दिन मिलेगा उस दिन आप मान के चलिए कि गाइडलाइन जारी हो जाएगी।
जारी हो जाएगी,
तो हम अपना ड्राफ्ट देंगे मिनिस्ट्री को, स्वास्थ्य मंत्रालय को और बाकी होम मिनिस्ट्री को। बाकी आप लोगों के सामने भी आएगा कि ये हमारा ड्राफ्ट है, अगर आपको लगता है कि इसमें किसी संशोधन की ज़रूरत है, सारे स्टेक होल्डर्स को, क्योंकि इंडस्ट्री पर्यटन मंत्रालय ऐसा तो है नहीं कि अकेला कोई फैसला कर लेगा, और जो भी गाइडलाइन होगी हम इमीडिएट उसको इम्पोज करेंगे। बहुत छोटी छोटी चीज़ों पर हमने उसमें ध्यान दिया है और मुझे लगता है उसमें और जो सुझाव आप लोगों की तरफ से आएंगे उसका हम फाइनल गाइडलाइन उसको इमीडिएट जारी करेंगे।
जारी कर देंगे। क्या देख रहे हैं कि कब तक, चूँकि अब एविएशन इंडस्ट्री खुल गई और भी दिल्ली में तो अरविंद केजरीवाल ने जब उन राज्यों को छूट मिला तो काफ़ी हद तक ओपन कर दिया है, तो क्या लग रहा है कि होटल्स को कब खोला जाएगा? क्योंकि जब जहाज़ उड़ने लगेंगे तो लोग जहां लैंड करेंगे तो कहीं ना कहीं तो रुकना भी चाहेंगे, तो इसके लिए कितना जल्दी विचार हो रहा है? क्योंकि उड़ानों से ही जुड़े हुए हैं होटल्स, उनका बिजनेस इस पर बहुत निर्भर करता है। तो आपको नहीं लगता कि अब इस गाइडलाइन को जल्दी से जल्दी जारी करने की और शुरुआत करने की ज़रूरत है? क्योंकि एक थ्योरी ये भी आई पूरी दुनिया से कि जब अमेरिका में, ब्रिटेन में पब्लिक ट्रांसपोर्ट एक घंटे के लिए भी नहीं बंद किया गया, वहाँ एहतियात दिए गए, गाइडलाइनें जारी की गई, लोगों से रिक्वेस्ट किया गया कम से कम घर से बाहर निकले, लेकिन ना तो होटल बंद किए गए, ना वहाँ ट्यूब ट्रेन लंदन में बंद हुई, अंडरग्राउंड ट्रेन न्यूयॉर्क में भी बंद नहीं हुई। तमाम लोग जब लौट के आए हैं तो सारे बता रहे हैं। तो ऐसे में आपको नहीं लगता कि अब होटल को भी इंडिया में खोल देना चाहिए? क्योंकि कोरोना से मरना उतना शर्मनाक नहीं है जितना भूख से मरना है, क्योंकि अब ऐसी भी स्थितियाँ दिख रही हैं कि लोगों के पास जो जमा पूंजी है समाप्त हो गई है दो ढाई महीने में, क्योंकि अपना देश अभी विकासशील देश है, विकसित नहीं है।
मुझे लगता है कि कोई मॉडल भारत पर लागू होगा, मैं इससे सहमत होता नहीं हूँ।
जी।
अगर हम ये देखते हैं कि उन्होंने ट्रेनें और होटल बंद नहीं की तो फिर उनकी मृत्यु दर भी देखना चाहिए।
बहुत ज़्यादा हुई, बिल्कुल ज़्यादा हुई।
इसलिए मुझे लगता है कि इस बहस में हम ना पड़ें तो अच्छा होगा।
जी।
होटल्स में अभी भी जहाँ पर हमने क्वारंटाइन के लिए बनाया है, डॉक्टर्स को रोका, आईटीडीसी के होटल्स में रुका, बाकी बड़ी होटल्स ने भी अपनी विंग्स को विंग्स को और फ्लोर को रिजर्व करके रखा है।
सहयोग दिया।
और इसलिए मुझे लगता है कि गाइडलाइन में भी कमोबेश उससे आसपास ही बातें होंगी, क्योंकि हमको ये भी तय करना पड़ेगा कि एक मिडिल क्लास और नीचे स्तर के किसी पर्यटक के लिए वो तो छोटी होटल में जाएगा जहाँ पर दस कमरे होंगे, तो हमें उसको दो कमरे ऐसे रखने होंगे जो तो ये पच्चीस फीसदी कमरे ऐसे रखने होंगे कि उस ग्रुप में किसी को बुखार आ गया, ज़रूरी नहीं है कि वो कोरोना का पेशेंट हो, लेकिन वो बाकी सबके लिए मुसीबत ना बने, ना वो हॉस्पिटल जाए, बल्कि वहीं वो क्वारंटाइन हो, उतने दिन तक वो क्या ग्रुप अपना घूमते रहे ताकि वो चीज़ें होती रहें।
बिल्कुल। क्वारंटाइन हो जाए, बिल्कुल।
तो हमें ये सावधानी के लिए ही गाइडलाइन देनी है। लेकिन बहुत सारी होटल ने आईटीडीसी का हमारा जो अशोका है, उसने पहले से, आज से हमने डेढ़ महीने पहले वो तैयारी की थी कि एक फ्लोर आज की तारीख में भी कोई कहे कि हमें वो पचास कमरे चाहिए तो अशोका होटल में मिल जाएंगे।
जी।
तो मुझे लगता है ऐसा नहीं कि तैयारी सरकार ने नहीं की थी, की थी, लेकिन गाइडलाइन तो ओवरऑल सब पर लागू होगी।
बिल्कुल।
लेकिन कठिनाइयाँ हैं, हमारे पास में चौदह सौ होटल ही पर्यटन मंत्रालय की सूची में है और ओ ए के मेंबर से पच्चीस हज़ार है, और जो बड़ी होटल्स हैं वो नहीं है। तो लोग हमारे पास स्टार लेने के लिए तो आते हैं।
हाँ, नहीं है।
तो अभी आपको लेकिन ये तय करना पड़ेगा कि आपका सुरक्षाकर्मी पूरी तरह से आईसीएमआर की गाइडलाइन को फॉलो कर रहा है कि नहीं, ड्राइवर, आपका सामान उठाने वाला, आपका वेटर, ये सबसे इम्पोर्टेंट लोग हो गए हैं जो सीधे मैन टू मैन कनेक्ट उसमें आएंगे।
बिल्कुल, जाहिर सी बात है। कनेक्ट करते हैं।
तो इनको एक बार ट्रेनिंग की कंपल्सन हो कि वो ट्रेनिंग करे, कोई उसमें अनट्रेंड ना रह पाए, हमसे कोई चूक नहीं होनी चाहिए। तो मुझे लगता है कि होटल सर्वाइव करेगा। और मुझे, मैंने फिर वो पहले आपसे कहा, हम हमारी शुरुआत धीमी होगी लेकिन गति बहुत तेज होगी।
<laughs> बहुत अच्छा लाइन दिया, शुरुआत धीमी गति तेज।
पूरी दुनिया की जो होटल इंडस्ट्री है उसमें करीब 60 से 70 फीसदी का उनके बिजनेस में इस लॉकडाउन के कारण गिरावट आई है और करीब 1200 अरब डॉलर रुपए का नुकसान हुआ है इस कारण से, क्योंकि भले अमेरिका में, यूरोप में होटल खुले रहे हों, लेकिन वहाँ रुकने वाला कोई नहीं गया, उनको भी कमोबेश उसको बंद जैसी सिचुएशन में ही रखना पड़ा। और जाहिर सी बात है वहाँ का मेन बिजनेस दुनिया भर से जाने वाले टूरिस्ट थे, जो यही सीज़न था, जो अब एक तरह से ख़त्म जैसा है। तो ऐसे में वहाँ की सरकारों ने थोड़ा-थोड़ा कैश पैकेज सारे होटलों को दिया है। जाहिर सी बात है कि यहाँ प्रधानमंत्री जी ने आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत 20 लाख करोड़ का पैकेज दिया है, जिसमें मुख्य रूप से लिक्विडिटी प्रोवाइड कराई है सबके लिए, और जो ईएमआई है, जो बैंकों के लोन की जो किस्तें हैं, उसको पाँच पाँच छः छः महीने के लिए वो कर, तीन महीने अभी दिया था, तीन महीना अभी बढ़ा दिया। ये अपने आप में बहुत बड़ा काम किया उन्होंने इंडस्ट्री को बचाने के लिए। तो होटल इंडस्ट्री के लिए कुछ ऐसी चर्चा, क्योंकि तमाम होटल्स भी हैं जो लोन लिए हुए हैं, उनकी भी ईएमआई तो एक्सटेंड कर दी, लेकिन क्या, क्या आपको लगता है कि वर्किंग कैपिटल के लिए, जैसा हम आप बात बता रहे थे कि वर्किंग कैपिटल के लिए भी अगर बैंकों को कोई निर्देश जाए, कोई गाइडलाइन जाए, तो मुझे लगता है कि कमोबेश आप लोग होटल उद्योग को भी बचा ले जाएंगे।
प्रश्न भी आपका, उत्तर भी आपने दे दिया।
जी।
तीन महीने का एक्सटेंशन दिया था इनिशियल बिना मांगे सरकार ने, आरबीआई ने भी, फाइनेंस मिनिस्ट्री ने भी।
बिल्कुल दिया,
इंडस्ट्री की तरफ से मांग थी कि आप छः महीने बढ़ा दीजिए,
बढ़ा दिया।
छः महीने बढ़ गया।
जी।
कुछ लोगों ने कहा एक साल बढ़ा दीजिए, कुछ राज्यों ने कहा छः महीने बढ़ाइए।
हम्म। हम्म।
अब ये नई डिमांड आई है कुछ राज्यों की तरफ से, कुछ इंडस्ट्री की तरफ से कि साहब हमको वर्किंग कैपिटल के लिए बैंक लोन दे दें। ये नहीं आई और वो उन्होंने नीति आयोग के सामने रखा है। मैंने आपको पहले ही कहा कि हम तो उसमें सपोर्टिंग हो सकते हैं, निर्णय तो नीति आयोग को करना है, पर मैं इस बात को ज़रूर कहूँगा इंडस्ट्री को कि मैं उनको सल्यूट भी करता हूँ कि इतने बड़े आर्थिक नुकसान के बाद में स्टेक होल्डर्स उद्वेलित नहीं हुए, वो देश के साथ में खड़े रहे।
जी। जाहिर सी बात है, बिल्कुल
लेकिन मैं उस पश्चिम के मॉडल से सहमत नहीं होता, क्योंकि वहाँ तो गर्मी सीमित है, अगर वो धूप अभी नहीं सेक पाएंगे तो वो उसके बाद फिर पूरे साल उनको अंधेरे में रहना है। हिंदुस्तान में ऐसा नहीं है और इसलिए मुझे लगता है कि उनके नुकसान को भारत के नुकसान के साथ मैच करना, ये मुझे लगता है कि न्याय नहीं होगा हमारे साथ। हमारे यहाँ गर्मी है, नॉर्थ ईस्ट में बरसात है, हिमालयन स्टेट्स में अभी भी ठंड है, तो हमारे यहाँ के इस एटमॉस्फेयर का लाभ हमको मिलेगा।
जाहिर सी बात है।
नुकसान हुआ है, इसको मैं इनकार नहीं करता, लेकिन भरपाई के अवसर भारत में बहुत है, ये भी आदमी मैं मानता हूँ। और सरकार ने हर स्टेप पर बिना मांगे बहुत सारी चीज़ें दी हैं और हर बारीक उस पर उसकी नज़र भी है। अगर किसी इसी रूल में परिवर्तन की बात आएगी तो जैसा आपने कहा कि नीति आयोग के सीईओ से उन्होंने भेंट की है, तो उन नियमों की ज़रूरत पड़ेगी तो सरकार करेगी।
एक और संकट पैदा हो गया इस बीच में, वो है नौकरी का संकट। हर सेक्टर में, हालांकि सरकार ने अपील सबसे किया, सबने एक दो महीना धैर्य रखा, हिम्मत दिखाई, लेकिन जाहिर सी बात है कि जब पैसा नहीं आ रहा है, जब बिजनेस नहीं चल रहा है, तो ऐसे में किसी के पास उतना सरप्लस कैपिटल नहीं है कि किसी को बिठा के सैलरी दे सके। डिमांड और सप्लाई पर सारा बिजनेस चलता है। इस समय होटलों की डिमांड जीरो हो चुकी है, पर्यटन उद्योग पूरी तरह से बंद पड़ा हुआ है, तो ऐसे में रोज़गार जाने का बहुत संकट है। तो जाहिर सी बात है कि इसको बचाने के लिए, क्योंकि अपना सबसे बड़ा टारगेट यही है, प्रधानमंत्री का विजन भी यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को रोज़गार देना है, लेकिन रोज़गार प्राप्त लोगों का रोज़गार अगर गया तो सरकार के लिए वाकई बहुत ज़्यादा चिंतनीय विषय रहेगा।
नहीं नहीं, मुझे लगता है कि इस पर एक अलग से डिबेट करिए, मैं तैयार हूँ। मैं अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करने वाला आदमी हूँ। मैं एक उदाहरण आपको देता हूँ।
जी। जी।
होशंगाबाद जिला मध्य प्रदेश में ऐसा है जहाँ गेहूँ का सबसे ज़्यादा प्रोक्योरमेंट होता है और सात हज़ार के आसपास बिहार और झारखंड से हम माल आते थे, तब वो प्रोक्योरमेंट पूरा हो पाता था।
जी।
आज एक भी नहीं है। लेकिन जो मजदूर वहाँ वापस आए उनकी मदद से कल तक 99 परसेंट प्रोक्योरमेंट हो गया, 10 लाख मीट्रिक टन से ज़्यादा उस एक ज़िले में।
होशंगाबाद में, एक जिले में, तो बहुत बहुत बड़ा, तो मुझे लगता है कि देश में सबसे ज़्यादा होगा।
सात हज़ार, सात हज़ार, मैं इसलिए मुझे लगता है कि ये चीज़ें नए सिरे से रीस्टेबल करने के लिए भी है।
जरूरत है जी।
यदि कोई अच्छा कार्य, जैसे कोई किसी फैक्ट्री में काम करने वाला वर्कर अपने गांव, अपने सिकनेस के कारण कही है कि मुझे परिवार में जाना है। देखिए, भूख भूख से तो इस देश में कभी भी एक भी आपको उदाहरण देते थे, दो महीने में नहीं मिला होगा कि मुझे रोटी नहीं मिली, चाहे वो आम आदमी हो, चाहे संस्थाएं हो, चाहे सरकार हो। देश ने जो किया है ये इतिहास लिखेगा, लाख कोई कुछ भी कर ले, लेकिन ये ठीक है कि लोग पैदल चले, इस घटना को छोड़ दें, और उसमें तो कोई कुछ कर नहीं सकता था। प्रधानमंत्री की अगर बात मानी होती, वो जहाँ थे, मैं कहता हूँ मेरे कॉन्स्टिट्यूंसी के लोग 18 राज्यों में हैं, एक भी आदमी भूख से नहीं मरा, जबकि सीधे संबंध ना होने के बाद हमने किसी एमपी को, किसी सरकार को कहा, उसको वहाँ घर पर जाकर भोजन मिला, राशन मिला। और इसलिए मुझे लगता है कि ये तो देश ने साबित कर दिया कि मेरे पास दो रोटी हैं तो मैंने एक सड़क चलते आदमी को दी है, मेरे पास चप्पल है तो मैंने उसको दी है।
आदमी को खिलाई है।
इनको तो इक्का दुक्का बातों को लेकर, पर भूख से कोई मर गया या भूखा रह गया कि मुझे चार दिन से भोजन नहीं मिला, मैंने तो किसी के मुंह से एक आदमी को भी नहीं सुना।
आप युवा राजनीति से निकल के आए हैं, देश के सबसे बड़े युवा संगठन नेहरू युवा केंद्र के महानिदेशक भी रहे हैं, और पूरी दुनिया में इस समय जो युवाओं की आबादी है वो हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा है। ऐसे में आपको नहीं लगता कि आपको एक बड़ा सुनहरा मौका मिला है और एक ऐसा मंत्रालय मिला है पर्यटन विकास का, जिसमें अगर आप सारे राज्यों के मुख्यमंत्रियों को मोबिलाइज कर पाए तो रोज़गार क्रिएशन में एक क्रांति सी आ सकती है, क्योंकि इसमें सबसे कम स्किल वाले लोग भी इस काम में जल्दी ट्रेंड हो जाते हैं और जल्दी काम के लायक हो जाते हैं। इस दिशा में आप
पहला बैच हमारा सितंबर में निकल जाएगा। अभी भी ऑनलाइन एक कोर्स चल रहा है।
जी।
प्रधानमंत्री जी ने कहा था कि लोकल को वोकल, हुनर को चाहिए, डिग्री नहीं।
हम्म। बिल्कुल।
तो हमने बारहवीं किया और दसवीं किया। चालीस साल से उम्र का ज़्यादा व्यक्ति है तो उसको दसवीं पास चलेगा, पर चालीस साल से कम है तो उसको हमने बारहवीं रखा है, क्योंकि हम ऐसा मानते हैं कि उसके बाद तो लोगों ने बारहवीं कर ही ली होगी।
जी।
और अगर उनके पास में कोई हुनर है तो वो ऑनलाइन करे। छः महीने का कोर्स है, पहला बैच सितंबर में निकलेगा। अभी पाँच हज़ार से ज़्यादा लोगों ने उसमें पंजीयन किया है। उसमें एक सौ इक्यानवे वो भी हैं जो पहले गाइड थे, तो हमने उनको रिफ्रेश कोर्स करने के लिए कहा है। और अपग्रेशन आपको चाहिए तो हम आपको अपग्रेशन भी देने के लिए तैयार हैं। मूल बात यह है कि जहाँ फुटफॉल ज़्यादा है वहाँ तो पैसे मिल जाते हैं, लेकिन जहाँ फुटफॉल नहीं है वहाँ कोई गाइड नहीं होता, तो वो अपनी किंवदंतियों के आधार पर गलत जानकारियाँ भी देता है। अब हमारी कोशिश है कि जो तीन हज़ार छः सौ इकहत्तर ए एस I के मॉन्यूमेंट के अलावा बारह हज़ार पंद्रह हज़ार जो मॉन्यूमेंट हैं जो कहीं सूची में भी नहीं होंगे, वहाँ का भी कोई नौजवान दसवीं बारहवीं पास क्या वहाँ के बारे में यहाँ का सर्टिफिकेशन लेके वहाँ गाइड के रूप में भले दस लोग जाएंगे, क्या उनको दे सकता है और अपना रोज़गार चला सकता है?
कर सकता है।
क्योंकि पर्यटन मंत्रालय का कोई भी रोज़गार स्थायी बारह महीने का नहीं है, कभी चार महीने का होगा इधर, कहीं चार महीने का उधर होगा।
जाहिर सी बात है, वो सीजनल होता है।
तो मुझे लगता है ये तैयारी पहला बैच सितंबर में निकलेगा, उसके बाद एक कोर्स ऑनलाइन सभी भाषाओं में होगा जो हमारी रीजनल लैंग्वेज है उसके आधार पर होगा। और मुझे लगता है कि ये हम इस स्किल को ज़बरदस्त अपने उस लक्ष्य के मुकाम तक ले जाएंगे।
हम लोग अपने इंटरव्यू के आखिरी चरण में हैं, दो सवाल और। कौशल विकास मंत्रालय प्रधानमंत्री जी ने एक बहुत सोच और विजन के साथ बनाया था। उनका लक्ष्य ये था कि ज़्यादा से ज़्यादा युवाओं को स्किल देना और जो लोग काम करना चाहते हैं उनके लिए एक उम्मीद जगाना। ऐसे में कुछ मंत्रालय हैं, जैसे रेलवे मंत्रालय में बहुत सारे लोग काम करते थे जिनके पास कोई बहुत डिग्री नहीं थी, सर्टिफिकेशन नहीं था, उसमें बड़े पैमाने पर सर्टिफिकेशन कौशल विकास मंत्रालय ने किया। उसी तरीके से आपके मंत्रालय में भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं, जैसे आपने कहा कि अस्थायी रोजगार नहीं है, लेकिन चार महीने, तीन महीने, दो महीने का ऐसा है। तो क्या कौशल विकास मंत्रालय के साथ आप लोग मिल के काम कर रहे हैं ताकि उनके अंदर उम्मीद और भरोसा जगाने के लिए सर्टिफिकेशन का ही एक बड़ा कार्यक्रम चलाया जाए, जिससे कि लोगों को भरोसा प्राप्त हो कि मैं सरकार की नज़र में हूँ, सरकार मेरी है।
जब मैंने आपको कहा कि टूरिस्ट ये गाइड नहीं है, ये फैसिलिटर है, इनको हम सर्टिफिकेट दे रहे हैं, ड्राइवर को दे रहे हैं।
जी, जो बैच आप बना रहे जी। जी।
उससे ऊपर हमारा होटल मैनेजमेंट के चालीस संस्थान हैं, पच्चीस राज्यों के हैं।
जी।
उसमें होटल मैनेजमेंट के बाकायदा बैचलर और मास्टर डिग्री के कोर्स होते हैं, वो अपने आप में एक रोज़गार के अलग साधन है।
जी।
I I T T M Gwalior, इसके जो इंस्टीट्यूशंस हैं वो अलग से अपने ट्रेनिंग कोर्स चलाते हैं जो सीधे रोज़गार देते हैं। कोशिश अब हमारी ये है कि I I T T M से निकलने वाला या होटल मैनेजमेंट से निकलने वाला व्यक्ति बाकी जगह पर सीधे काम कर सकता है क्या। हम इसके लिए कोई आदेश नहीं देंगे, लेकिन अवसर देंगे।
जाहिर सी बात है।
तो मुझे लगता है कि ये जो फैसिलिटेशन है ये पर्याप्त मात्रा में ठीक दिशा पकड़ेगा। हमें समय के साथ, समय के भीतर जहाँ पर हो सके तो ऑनलाइन और प्रैक्टिकल भर के लिए हम कम कम समय के साथ में हमने उस कैलेंडर को भी बदलने की कोशिश की है ताकि हम सीधे उनको सर्टिफिकेट दें और अपने काम में लगे।
प्रधानमंत्री जी के कैबिनेट में आप सहयोगी हैं। प्रधानमंत्री अपने आप में एक ब्रांड है, उस पर बहुत कुछ लिखा गया है। पूरी दुनिया में भारतीय पासपोर्ट का वजन उन्होंने इमिग्रेशन काउंटरों पर बहुत बढ़ाया है। वाकई इज्जत मिलती है, मैंने खुद इस बात को महसूस किया है। ऐसे में जब प्रधानमंत्री से आपकी बात अपने मंत्रालय को लेकर ज़रूर होती होगी, तो प्रधानमंत्री को एक व्यक्ति के रूप में और एक लीडर के रूप में, और जब काम के बारे में उनसे बातचीत होती है तो उनके प्रोफेशनल एक्यूमेन के बारे में, प्रोफेशनल अप्रोच के बारे में आप क्या सोचते हैं उनके सहयोगी होने के नाते?
मैं तो खाली ये देखता हूँ कि मैंने पहले ही कहा कि अगर कोई हमारा ब्रांड है, मैं तो एम्बेसडर भी नहीं लगा रहा हूँ आगे, तो वो सिर्फ और सिर्फ प्रधानमंत्री है। वो जैसे इसलिए नहीं कि वो मेरे प्रधानमंत्री या देश के प्रधानमंत्री, वो सच है, ये सच्चाई को स्वीकार करना पड़ेगा। दूसरा, ई वीज़ा के बारे में जो उनका कॉन्सेप्ट था, आप इस कोरोना काल के एक महीने पहले फरवरी तक जाइए तो ई वीज़ा सारी जगह ग्रोथ कम हो गई, लेकिन ई वीज़ा की ग्रोथ 6.8% थी।
हम्म,
मतलब आंकड़े बताएंगे इस बात को। दूसरा, पिछले पाँच साल में उन्होंने जितनी बातें कही या जब भी सार्वजनिक मंचों से उन्होंने बात की, देखो अपना देश, तब तो कोरोना नहीं था, लेकिन वो स्लोगन बन गया।
बिल्कुल।
मतलब ये वोकल लोकल से वोकल, ये स्लोगन बन गया, तो उसके मतलब मतलब ट्विटर भर पर नहीं, मतलब हमारे भी, हमको भी लगता है कि नहीं ये हमारा मिशन स्लोगन होगा, क्योंकि हमें अगर स्थानीय व्यक्ति को खड़ा करना है तो वो हो सकता है।
बन गया, बिल्कुल ट्रेंड कर रहा है ट्विटर पे।
उनने जितनी भी बारह या तेरह बातें कही थी पिछले पाँच वर्षों में मेरे मिनिस्टर बनने के पहले, वो नीति का हिस्सा है, हमारे बुलेट पॉइंट्स हैं और इतने सीक्वेंस के साथ हैं कि हमको पॉलिसी बनाने में अगर मदद मिली है तो उन्हीं तेरह या चौदह पॉइंट्स पर मिली है।
पहले जी। बिल्कुल, देखो अपना देश के बारे में मैं खुद भी आपसे कहूँगा, आप भारत सरकार में पर्यटन विकास मंत्री भी हैं, कल्चर मंत्री भी हैं, कि मैं खुद ही उत्तरी पूर्वी राज्यों की यात्रा कभी नहीं किया हूँ। मैं न आसाम गया हूँ, न मणिपुर गया हूँ, न त्रिपुरा गया हूँ, न नागालैंड गया हूँ, न मेघालय गया हूँ, न सिक्किम गया हूँ। मैंने खुद तय किया है कि इस बार तो अब बाहर जाने को मिलेगा नहीं, तो हम लोग इस बार उत्तरी पूर्वी राज्यों की यात्रा करेंगे।
मुझे लगता है आप जाएंगे तो जाने के बाद में इस बात के लिए ज़रूर अफसोस करेंगे कि आपने देरी कर दी।
हाँ बिल्कुल, जाहिर सी बात है।
मतलब मुझे लगता है कि किसी भी एंगल से प्राकृतिक सुंदरता, धरोहर, भाषा, वेशभूषा, भोजन, उनकी हॉस्पिटलिटी, उनकी ईमानदारी, उनकी साफ सफाई, जिस भी एंगल से देखना होगा तो आपको लगेगा कि हम कहाँ देखते रहे। मतलब मैं तो बात मैं कह सकता हूँ।
एक आखिर आखिरी सवाल आपसे ले लेता हूँ। ये बात मैं सबने सब महसूस करते हैं, दिल्ली में जिनके यहाँ भी नॉर्थ ईस्ट से आने वाले बच्चे काम करते हैं या लोग काम करते हैं, वो बड़े तमीज़दार होते हैं, साफ सफाई पसंद होते हैं, बहुत ही विनम्र होते हैं, माइल्ड होते हैं। आप चूँकि पर्यटन की दृष्टि से उत्तर पूर्वी राज्यों के विकास पर काम कर रहे हैं, ये सहूर या कह लें ये तमीज़ उनको कैसे मिलती है, क्योंकि इसकी किताब कोई बाज़ार में नहीं बिकती।
नहीं, मुझे लगता है कि जो अपनी ज़मीन से दूर नहीं होता वो पढ़ लिख जाएंगे, लेकिन अगर वो आप किसी सार्वजनिक कार्यक्रम में बुलाइए तो वो मणिपुरी होगा तो मणिपुरी देश में आएगा, वो कितना ही पढ़ा लिखा हो, लेकिन वो आपकी दूसरी वेशभूषा स्वीकार नहीं करेगा।
जी। यस।
वो डांस करेगा तो भले वो आप उसको कहोगे ये फला जगह पे उसके पूजा पद्धति जो भी हो, लेकिन वो डांस करते समय अपने ट्रेडिशनल डांस के साथ खड़ा होगा। मतलब ये जो चीज़ें हैं उनके भीतर, ये जो उनका कमिटमेंट है, ये कमिटमेंट ने ही उनको कल्चर से जोड़ कर रखा है।
जोड़ के रखा है।
और वहाँ पर हर चीज़ में इस बात का अनुशासन है कि किसको क्या करना और क्या नहीं करना। तो इसलिए सिविल सोसाइटी जैसी उसकी ताकत है, उस ताकत के आगे कई बार राजनीतिक ताकत बोनी दिखती है। तो ये जो चीज़ें हैं और समाज में उनकी जो व्यवस्था है, उसको आसानी से कोई कितना ही ताकतवर आदमी नकार नहीं सकता। जैसे हमारे यहाँ पर आदिवासी है, आप देखिए कि इस पूरे कोरोना के टाइम में इस पूरी संख्या में बयालीस से छियालीस ही ट्राइबल्स हैं, वो जो कम उम्र के हैं। बाकी इतने बड़े माइग्रेशन में मैं समझता हूँ कि अगर मैं मध्य प्रदेश का आंकड़ा बताऊँ तो कम से कम 10 लाख से ज़्यादा ट्राइबल्स माइग्रेट कर कर वापस आया, लेकिन उसमें ये आंकड़ा इतना ही है। तो ये जो हमारी जीवन शैली है, ये बड़ी ताकत है।
तो प्रहलाद जी, आपने सहारा न्यूज़ नेटवर्क के लिए हस्तक्षेप के लिए समय निकाला, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत आपका भी बहुत धन्यवाद।
तो ये थे पर्यटन और संस्कृति मंत्री प्रहलाद पटेल जी, जो अपनी स्पष्टवादिता के लिए जाने जाते हैं। आप बहुत ही शानदार भाषण शैली रखते हैं। भारत सरकार में 2000 में जब वाजपेयी सरकार थी, 2000 से लेके 2004, 2098 से 2004 तक, उसमें भी आप मंत्री रहे, अहम पदों पर रहे। मोदी सरकार में भी एक बहुत ही अहम मंत्रालय का जिम्मा संभाल रहे हैं। आज उन्होंने सहारा न्यूज़ नेटवर्क के लिए समय निकाला, बातचीत की और तमाम मुद्दों पर बहुत बेबाकी से उन्होंने उत्तर दिया। इसके साथ ही हस्तक्षेप में हम अब इस इंटरव्यू को यहीं समाप्त कर रहे हैं। हमें दीजिए इजाज़त। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। सहारा प्रणाम।